हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे Daily Current Affairs में आज दिनांक 18 अक्टूबर 2021 में Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, किसे हाल ही में प्रधानमंत्री कार्यालय का नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है मीरा मोहंती। तो आईएएस हिमाचल प्रदेश कैडर के 2005 के अधिकारी मीरा मोहंती को हाल ही में प्रधानमंत्री कार्यालय का नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है, जबकि रितेश चौहान को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का मुख्य कार्यपालक अधिकारी नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों में मौखिक स्वच्छता बनाए रखने के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से हाल ही में किसने healthy smile healthy smile app launch किया है? तो वह किया है एम्स ने। तो एम्स ने हाल ही में बच्चों में मौखिक स्वच्छता बनाए रखने के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से हेल्दी स्माइल ऐप लॉन्च किया है। यह ऐप इंट्राम्यूरल रिसर्च ग्रांट की मदद से पीडियाट्रिक एंड प्रिवेंटिव डेंटिस्ट्री विभाग की एक पहल है। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर स्थित डीआरडीओ की नौसेना विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रयोगशाला में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन किया गया? तो वह हुआ है विशाखापत्तनम में। तो विशाखापत्तनम में स्थित डीआरडीओ की नौसेना विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रयोगशाला में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन किया गया है। साथ ही इस अवसर पर डीआरडीओ के महानिदेशक डॉक्टर समीर बी कामत ने डॉक्टर कलाम की प्रतिमा का अनावरण भी किया है। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रुप के चेयरमैन योगेंद्र मोहन गुप्ता का हाल ही में तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो वह थे जागरण के। तो जागरण ग्रुप के चेयरमैन योगेंद्र मोहन गुप्ता का हाल ही में तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उनके निधन पर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल रमेश बैस, विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो और पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने शोक व्यक्त किया है। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट जारी करते हुए कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था धीरे धीरे रिकवर हो रही? तो वह कहा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने हाल ही में वार्षिक रिपोर्ट जारी करते हुए कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था धीरे धीरे रिकवर हो रही, जबकि मुद्रास्फीति के दबाव के प्रति आगाह भी किया है। आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर 9.5% रहने का अनुमान लगाया है।
अगला क्वेश्चन है, 18 अक्टूबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो मनाते हैं विश्व रजोनिवृत्ति दिवस। तो 18 अक्टूबर को विश्व भर में विश्व रजोनिवृत्ति दिवस मनाया जाता है और इस दिवस का उद्देश्य है महिलाओं को रजोनिवृत्ति के बारे में जागरूकता पैदा करना एवं अच्छे स्वास्थ्य के प्रति सजग बनाना है। यह रजोनिवृत्ति 45 से 55 साल के बीच की उम्र में होता है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने सोनझोउ 13 अंतरिक्ष यान छः महीने के मिशन के लिए तीन व्यक्तियों के दल को लॉन्च किया? तो वह किया है चीन ने। तो चीन ने हाल ही में शेनझोउ 13 अंतरिक्ष यान में छः महीने के मिशन के लिए तीन व्यक्तियों के दल को लॉन्च किया। इसे लॉन्ग मार्च 2F rocket द्वारा लॉन्च किया गया और इस यान के छः घंटे के भीतर तियानहे मॉड्यूल के साथ डॉकिंग पूरा करने की उम्मीद है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.